हेलो फ्रेंड वेल्कम टू फ्ला है केडमी आयम पुश्पेंदर धाकर आज मैं आपको बताने बाला हूं रेल बेन जो बंपर भरतिया नेकाल ने 14,000 प्लस भरतिया निकली हुई है जूनियर इंजीनियर्स के लिए जूनियर इंजीनियर इंफरमेशन टेकनलोजी आई टी के लिए तो आईए शुरू करते हैं सबस्क्राइब मैं आपको बताता हूं इसका डेट ओ पॉलिकिशन नोटिफेकेशन का था 29 दिसंबर को जी है इसके जो ऑनलाइन एजस्टेशन चालोंगे वो होंगे आपके दो जनवरी से और इसका जो लास्ट डेट है फॉर्म भरने का वो है आपका 31 जनवरी जिसमें आपके Warning payment का लास्ट डेट है autline payment का लासट डेट है पा सफरवरी को यह को होगा हो जो कंप्टर बेस्ट हो उप होगा में इसका एक्छ सेंदी बाइंसल और तेस्ट तो आइए आगे बढ़ते हैं हम देखते हैं जिदूह माँगी यह नो भी रिजर्विशन के हिसाफ से उसमें इसके रिलाक्सेशन है अब इसको हम बात करते हैं फीस की तो फीस जो है आपकी वो है जनरल और OBC केटिगरी वाले बच्चों के लिए फर्स्ट एग्जामनेशन की वो 500 रोपे हैं जिसमें 400 रोपे रिफंडेबल रहेगा आफ्टर है जो 200 रोपे वापस मिल जाएगा आफ्टर फर्स्ट सीविटी एग्जामनेशन रिफंडेवल है जी मोड़ो पैमेंट है इसमें आपका इंटरनेट बैंकिंग डेवेट क्रेडिट कार्ड यूपी आई के थुरू और ऑफलाइन भी आप पे कर सकते ऑफलाइन आप SBI के चाहलन के स्कूरिप बता देता हूं कि आपको इसमें आपको बीएसी डिगरी से आपका MY मिनीमम नहीं या फिर नहीर mijn एंडीनीम तीन साल का होना चाहिए चाहाँ आपसी चीज में इसमें कि अलग अलग चीजों में अलग अलग चीज़ें मांग गूई हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि Mechanical Engineering में Mechanical Engineering जिसने की Industrial Engineering बगेरा किया हो Automobile Engineering में किया हो और साथ मैं आपकी Information Technology में Computer Science में BSC किया हो BCA किया हो BEE किया हो BTEK किया हो और CMA Group के लिए BSC होना चाहिए Physics Chemistry मेंस के साथ इसमें Chemistry मेंस्ट है Chemistry और Physics जरूर होना चाहिए BSC, BEE, BTEK और Diploma Holder इसमें Apply कर सकते हैं जिन्हों Minimum जो duration होना चाहिए डिग्री का वो तीन साल का होना चाहिए मैं Exam 4 साल चाहिए जैसे कि BEE का 4 साल होता है तो आईए हम बात करते हैं CVT Exam First कि जी आफ में आपका जो टोटल जो 100 marks का पेपर होगा जिसमें आपको टाइम मिलेगा 90 मिनिट्स यानि कि देड़ घंटे आपको टाइम मिलेगा जिसमें आपके मैस के 30 कोशन रहेंगे Reasoning के 25 रहेंगे General Awareness के 15 रहेंगे और General Science के 30 रहेंगे टोटल मिलाकर 100 marks का आपका पेपर होगा जो भी 90 मिनिट्स में होना है जी आई यह आपका First CVT होगा इसके बाद आप एक कौलिफाय कर लेते हैं Second CVT exam होगा जो कि आपका 2 घंटे कर आएगा 120 मिनिट कर आएगा टोटल 150 नमर का आपका पेपर होगा जिसमें आपका जिये का 15 का Physics Chemistry जिसमें 10th किलास तक जनरली वो कोशन आएंगे वो 15 marks का होगा Computer Application का 10 नमर का और Basic Environment and Pollution Control का 10 नमर का होगा Technical Ability यह बहुत ज़्यादा IMP 100 नमर का इसका कोशन होगा Total आपके 1500 नमर का होगा और आपको बता देता हूँ इसमें Negative Marking है जी है इसमें Negative Marking है और साथ में आपको इसका पूरा Slavus देखना हो तो मैंने आपको इसका Notification Description में दिये दिया है तो आप इसके पूरा Notification में आप इसके Slavus को चेक कर सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ ये वीडियो यही पे खतम करते हैं तो फ्लीज लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलो तो आपको ऐसी वीडियो चाहिए ऐसी अपडेट आपको बने रहना है तो फ्लीज सब्सक्राइब जरूर करें Thank you so much